दर्शकों के लिए जरूरी सूचना, यदि आप कोई खबर अपने लोकप्रिय चैनल फर्स्ट ट्रैक पर प्रसारित करवाना चाहते हैं तो हमारे रिपोर्टर को लास्ट पाँच बजे तक खबर भेज दें, तभी हम आपका समाचार चैनल पर प्रसारित कर पाएंगे। पाँच बजे बाद भेजी गई खबर प्रसारित नहीं हो पाएगी। बाड़ी में दिन दहाड़े छात्रा के अपहरण का प्रयास, मुकदमा दर्ज। लोगों की सजगता के चलते बड़ी घटना टली। बाड़ी कस्बे में लड़कियों के साथ छेड़खानी की घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही हैं। असामाजिक तत्वों को ट्यूशन केंद्रों के पास आसानी से घूमते हुए देखा जा सकता है, जिससे अभिभावक अपनी बच्चियों को लेकर काफी चिंतित नजर आ रहे हैं। इसी छेड़खानी और अपहरण की एक घटना शुक्रवार शाम को घटित हो गई, लेकिन लोगों की जागरूकता के कारण बड़ी घटना टल गई। मामला यूं है कि एक छात्रा शुक्रवार को करीब तीन बजे के लगभग ट्यूशन पढ़कर घर वापस जा रही थी, तभी गंज गेट के पास खड़े बदमाश दिनेश पुत्र बदन सिंह गुर्जर निवासी बटेश्वर खुर्द व रोबिन पुत्र अशोक गुर्जर निवासी धीमरी छात्रा को कट्टे का भय दिखाकर जबरदस्ती मोटरसाइकिल पर डालकर ले गए। इस पर छात्रा चीखने और चिल्लाने लगी, जिस पर यहां उपस्थित कुछ लोगों ने बदमाशों का पीछा किया और कुशवाहा छात्रावास के पीछे कृष्णा कॉलोनी में जाकर पकड़ लिया तथा छात्रा को उनके चंगुल से छुड़ा लिया। इस दौरान बदमाशों द्वारा कट्टे का भय भी दिखाया गया, लेकिन युवकों के साहस और कॉलोनी वासियों की सजगता के चलते बदमाशों को पकड़ लिया गया तथा इनके कब्जे से बालिका को मुक्त करा लिया गया। घटना को लेकर बाड़ी पुलिस थाने पर छात्रा के परिजनों की ओर से तहरीर दी गई है। इसके आधार पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। लेकिन इस घटना से हमारी कानून व्यवस्था पर एक बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि इस तरह ट्यूशन जाते समय छात्राओं के अपहरण की घटनाएं होंगी तो परिजन अपनी बेटियों को स्कूल, ट्यूशन व बाजार कैसे भेजेंगे और कैसे वे अपनी बच्चियों को सुरक्षित महसूस करेंगे। कृषि कानूनों के विरोध में कांग्रेसियों ने धौलपुर शहर में निकाला पैदल मार्च। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर आज शनिवार को जिला कांग्रेस कमेटी धौलपुर द्वारा किसानों के समर्थन में कृषि कानूनों को वापस लेने के लिए शहर धौलपुर में पैदल मार्च का आयोजन किया गया। इससे पहले जिला मुख्यालय पर स्थित गांधी पार्क में बैठक का आयोजन किया गया। बैठक के बाद महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर पैदल मार्च का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता निवर्तमान जिला कांग्रेस धौलपुर के अध्यक्ष पंडित साकेत बिहारी शर्मा ने की। वहीं मुख्य अतिथि जिले के प्रभारी मंत्री भजनलाल जाटव रहे। अन्य अतिथियों के रूप में बाड़ी विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा, राजाखेड़ा विधायक रोहित बोरा, धौलपुर क्षेत्र के प्रत्याशी डॉक्टर शिवचरण कुशवाहा, पूर्व मंत्री अब्दुल सगीर खान रहे। इस दौरान प्रभारी मंत्री भजनलाल जाटव ने अपने संबोधन में कहा कि केंद्र सरकार ने काला कानून किसानों पर थोपा है। जब तक ये कानून वापस नहीं लिए जाते हैं तब तक कांग्रेस पार्टी सड़क से लेकर सदन तक किसानों के साथ है।
उन्होंने कहा कि सरकार ने किसानों के साथ अत्याचार किया है। केंद्र सरकार के तीनों कानूनों से किसानों की कमर टूट जाएगी। आने वाले समय में किसान असहाय और मजबूर हो जाएगा। केंद्र सरकार के तीनों कृषि बिलों के विरोध में देश भर में किसान धरने पर बैठे हैं, लेकिन मोदी सरकार किसानों की बात सुनने को तैयार तक नहीं है। बाड़ी विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा ने कहा कि काले कानूनों की वजह से करोड़ों लोगों की खाद्य सुरक्षा खतरे में पड़ जाएगी। केंद्र के कृषि अध्यादेशों से किसान मजदूर बनकर रह जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा देश के किसानों और कृषि व्यापार से संबंधित तीन कानून पास किए गए थे, जो किसान विरोधी हैं। राजाखेड़ा विधायक रोहित बोरा ने कहा कि तीनों कृषि कानून किसान विरोधी हैं, इसलिए केंद्र सरकार को जवाब मिलना चाहिए। कांग्रेस प्रत्याशी डॉक्टर शिवचरण कुशवाहा ने कहा कि कानून पास करने के लिए केंद्र सरकार ने सहयोगी दलों की राय नहीं ली, कृषि एक्सपर्टों की राय नहीं ली और कानून पास कर दिया। केंद्र सरकार के तीनों अध्यादेश की वजह से बिचौलियों को फायदा होगा और किसान को नुकसान होगा। पूर्व मंत्री अब्दुल सगीर खान ने कहा कि देश का किसान आंदोलन कर रहा है, प्रधानमंत्री मोदी बोल नहीं रहे हैं और जनता सड़कों पर पड़ी है। निवर्तमान जिला अध्यक्ष पंडित साकेत बिहारी शर्मा ने कहा कि बढ़ती हुई महँगाई की वजह से आम जन का जीवन बेहाल हो गया है। पेट्रोल डीजल की बढ़ती हुई कीमतों पर सरकार को अंकुश लगाना चाहिए, जिससे महँगाई कम हो सके। इस दौरान पूर्व सभापति कमल कंसाना, राजाखेड़ा नगर पालिका अध्यक्ष वीरेंद्र जादौन, बाड़ी ब्लॉक अध्यक्ष शकील खान, अमित मुदगल, धर्मेंद्र शर्मा, पूर्व उपसभापति निशांत चौधरी, लोकसभा प्रत्याशी संजय जाटव, लाखन सिंह खिड़ौरा ने भी अपने विचार प्रकट किए। संचालन जिला कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता धनेश जैन ने किया। इस अवसर पर एससी विभाग के जिला अध्यक्ष दर्शनलाल जाटव, महिला कांग्रेस की प्रदेश महासचिव लीना शर्मा, श्वेता यादव, महिला कांग्रेस की जिला अध्यक्ष भावना, सेवादल की अध्यक्ष समृद्धि दीक्षित, मूला सिंह तोमर, प्रमोद शर्मा भूरा, राजकुमार तोमर, पार्षद जीतू कंसाना, अजीत पुरोहित, आनंद मिश्रा, अनीश खान, धर्म सिंह, बॉबी जगरिया, संजय कुमार, दुर्गेश श्रीवास्तव, महेश सरपंच, अतर फारूकी, लाखन सिंह मौर्य, श्यामू पंडित आदि कांग्रेसी मौजूद रहे।
आज ये किसानों के समर्थन में पैदल मार्च का आयोजन हुआ है और हम लोग यहाँ पर पहुँचे हैं। जिस तरीका से कम से कम 80 दिन के आसपास हो गए, 80 दिन के आसपास किसानों की, केंद्र की सरकार किसानों की बात सुन नहीं रही और जो तीन काले कानून आए हैं वो किसान विरोधी कानून है। केंद्र सरकार को सुनना चाहिए। जनता में आक्रोश है, किसानों में आक्रोश है, हर वर्ग में आक्रोश है। यदि ये तीन काले कानून थोप दिए गए तो किसान बर्बाद हो जाएँगे और इन कानूनों के बारे में जनता को बताना हमारा नैतिक कर्तव्य है। उसी के तहत आप समझ सकते हैं देश के अंदर जिस तरीका से तमाम बॉर्डरों पर किसान बैठे हुए हैं और रेल रोको आंदोलन जिस तरीका से हो रहा है, तो अब किसान के समर्थन में हम हमारी पार्टी पैदल मार्च का आयोजन किया है, तो इसलिए हम लोग यहाँ धौलपुर जिले के अंदर आए।
बदमाशों की तलाश में एसपी ने बाड़ी व बसेड़ी सहित पार्वती नदी के इलाकों में चलाया सर्च अभियान। कुख्यात दस्यु मुकेश ठाकुर सहित उसकी गैंग के अन्य बदमाशों की तलाश में आज शनिवार को धौलपुर एसपी केसर सिंह शेखावत ने भारी पुलिस जाब्ते के साथ बाड़ी एवं बसेड़ी इलाकों के दर्जनों गांवों सहित पार्वती नदी के बीड़ों में सर्च अभियान चलाया। एसपी ने बताया कि पिछले दिनों पुलिस गिरफ्त में आए मुकेश ठाकुर गैंग के इनामी बदमाश कल्याण की निशानदेही पर आज संभावित ठिकानों पर सर्च अभियान चलाया गया है। इस दौरान भारली एवं बागथर में सीएलजी सदस्यों की बैठक लेकर ग्रामीणों से संवाद भी किया। इस दौरान एसपी ने डीएसटी टीम सैपऊ, कंचनपुर व बसेड़ी पुलिस थानों का जाब्ता रहा, जिसमें बाड़ी एवं बसेड़ी क्षेत्र के दर्जनों गाँव सहित पार्वती नदी के बीहड़ में भारी पुलिस जाब्ता के साथ मुकेश ठाकुर व उसकी गैंग के सदस्यों की तलाश में संभावित ठिकानों पर सर्च अभियान चलाया। जिला अस्पताल धौलपुर में चिकित्सकों ने जिला कलेक्टर को सौंपा ज्ञापन। पीएमओ के खिलाफ दर्ज कराई गई एफआईआर को बताया मनगढ़ंत। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन धौलपुर के बैनर तले जिला अस्पताल धौलपुर के चिकित्सकों ने आज शनिवार को अध्यक्ष डॉक्टर राम गोपाल गोयल व सचिव डॉक्टर हरिओम गर्ग के नेतृत्व में धौलपुर जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल को ज्ञापन सौंपा, जिसमें जिला अस्पताल धौलपुर के प्रमुख चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर समरवीर सिंह शिकरवार के खिलाफ दर्ज कराई गई झूठी एफआईआर को निरस्त करवाने की मांग की गई है। जिला कलेक्टर को दिए गए ज्ञापन में बताया गया है कि श्रीनिवास पुत्र रोशन सिंह द्वारा डॉक्टर समरवीर सिंह के विरुद्ध इलाज में लापरवाही एवं रिश्वत देने की एफआईआर दर्ज कराई गई है, जो कि पूरी तरह मनगढ़ंत और झूठी है। यह डॉक्टर समरवीर सिंह एवं जिला चिकित्सालय को बदनाम करने की नीयत से कराई गई है। ज्ञापन में बताया गया है कि डॉक्टर समरवीर सिंह ईमानदार एवं कर्तव्यनिष्ठ चिकित्सक हैं। इस घटना से जिले के सभी चिकित्सक चिंतित हैं तथा रोष व्याप्त है। ऐसी घटनाओं से चिकित्सकों का मनोबल गिरता है। ज्ञापन में मांग की गई है कि दर्ज कराई गई झूठी एफआईआर को निरस्त कर मुकदमा दर्ज कराने वालों के विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई की जाए, ताकि भविष्य में ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो। बसेड़ी में रविवार को दो घंटे विद्युत आपूर्ति रहेगी बाधित। 132 केवी जीएसएस बसेड़ी पर 33 केवी बसेड़ी फीडर का रखरखाव कार्य किया जाएगा, जिस कारण से 33 केवी जीएसएस बसेड़ी फीडर व इससे जुड़े समस्त क्षेत्रों की विद्युत आपूर्ति कल रविवार को दोपहर 12 बजे से लेकर 2 बजे तक बंद रहेगी। यह जानकारी जगन कोठिया सहायक अभियंता 132 केवी जीएसएस बसेड़ी ने दी। बेटियों की शादी के लिए फर्नीचर पर धौलपुर जिले में पहली बार विशेष छूट। Double bed, sofa, dining table, dressing table, centre table, marble की डाइनिंग टेबल, कुर्सी table, officer furniture, plastic furniture, अलमारी, इंदौरी अलमारी आदि शीशम व सागवान का फर्नीचर आगरा व ग्वालियर से भी सस्ता होलसेल रेट पर हमारे यहाँ मिलता है। माल पसंद आने की व घुन की गारंटी। कोरफोम गद्दों के भी डिस्ट्रीब्यूटर, कोई भी पुराना गद्दा लाओ और नया ले जाओ, एक बार जरूर पधारें। Front line home furniture showroom, पता वैल्यू प्लस बिल्डिंग के ऊपर 132 के बी, बिजली घर के सामने, वाड़ी रोड धौलपुर।
प्रोपराइटर आकाश अग्रवाल पुत्र Umesh Kumar. One touch car bike shampoo से अब अपने वाहनों की धुलाई कीजिए और निरंतर वाहन की चमक को बनाए रखिए, वो भी आपके बजट में। साथ ही हमारे अन्य उत्पाद one touch hand wash, floor cleaner, toilet cleaner, glass cleaner एवं धूप बत्ती भी उपलब्ध है। आज ही घर पर प्राप्त करने के लिए हमारे कस्टमर केयर नंबर बयासी उन्यासी सत्ताईस बारह तैतालीस पर कॉल या व्हाट्सएप के जरिए प्रोडक्ट मंगवाएं। ऑर्डर के दूसरे दिन प्रोडक्ट आपके घर उपलब्ध हो जाएगा। डिस्ट्रीब्यूटरशिप और डीलरशिप के लिए भी संपर्क करें। पता आगरा जगनेर मार्ग, नगला कमाल खेरागढ़, आगरा। पंचायत समिति में ग्राम विकास अधिकारियों ने किया सत्याग्रह यज्ञ। राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी संघ के सत्याग्रह आंदोलन के तहत आज शनिवार को पंचायत समिति धौलपुर में जिला अध्यक्ष श्रीभान सिंह गुर्जर की अध्यक्षता में पंचायत समिति क्षेत्र के समस्त ग्राम विकास अधिकारियों ने सत्याग्रह यज्ञ किया। इसी प्रकार जिले की अन्य पंचायत समितियों राजाखेड़ा, शहपऊ, बाड़ी, बसेड़ी, सरमथुरा में भी ब्लॉक अध्यक्ष की अध्यक्षता में ग्राम विकास अधिकारियों ने सत्याग्रह यज्ञ किया। जिला मंत्री सुशील भारद्वाज ने बताया कि सबसे महत्वपूर्ण मांग वेतन विसंगति दूर कर ग्राम विकास अधिकारी का वेतनमान ग्रेड पे 36 करना है। साथ ही 8, 16, 24 व 32 वर्ष की सेवा पर पदोन्नति पद का वेतनमान स्वीकृत करने, स्पष्ट एवं पारदर्शी स्थानांतरण नीति बनाने व जिला कैडर परिवर्तन का विकल्प देने व पाँच वर्षों से लंबित पदोन्नति करवाने को लेकर ग्राम विकास अधिकारी द्वारा सरकार के ध्यानाकर्षण के लिए लगातार संगठनात्मक गतिविधियां की जा रही हैं। इसी के तहत आज सत्याग्रह यज्ञ किया गया है। इस अवसर पर ब्लॉक अध्यक्ष रामगोपाल जाट, जगदीश शर्मा, जिला कोषाध्यक्ष महेश सोनी आदि मौजूद रहे। विद्युत निगम धौलपुर की टीम ने 34 लाख बकाया राशि जमा नहीं कराने पर 17 बिजली ट्रांसफार्मर उतारे। विद्युत विभाग धौलपुर की टीम ने आज शनिवार को बकाया राजस्व वसूली को लेकर विद्युत बिल न चुकाने वालों के खिलाफ कई गांवों में कार्रवाई की, जिसमें बिजली बिल न चुकाने के कारण सत्रह ट्रांसफार्मर उतारे गए। विद्युत निगम धौलपुर के सहायक अभियंता ग्रामीण भास्कर खत्री ने बताया कि धौलपुर के नजदीकी गांव दरियापुर, अलहपुरा, मुस्तफाबाद, तोर, रामनगर, तोर से राजस्व वसूली टीम के द्वारा सत्रह ट्रांसफार्मर उतारे गए हैं। सहायक अभियंता ग्रामीण ने बताया कि चौंतीस लाख सतहत्तर हजार रुपये बकाया राशि होने के चलते सत्रह ट्रांसफार्मर उतारे, साथ ही दो लाख बयालीस हजार रुपये मौके पर ही वसूल किए गए। इस कार्रवाई में कनिष्ठ अभियंता योगेश कुमार, आकाश शिवहरे, अमित कुमार व lineman Arvind Kashyap, Manish Lawaniya, Manoj Jat, Sudhir Agarwal, feeder incharge मैं पुलिस जाब्ता के मौजूद रहे।
बसेड़ी से तीन धाम के लिए 50 जनों का जत्था हुआ रवाना। आज शनिवार को नहर कोठी स्थित पशु हाट स्थल श्री शिव नारायण आश्रम बसेड़ी से तीन धाम यात्रा के लिए यात्रियों का एक जत्था रवाना हुआ। जत्था बस द्वारा रवाना हुआ है। बस को एडवोकेट ब्रजराज सिंह परमार सलेमपुर ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। बस में सवार करीब 50 यात्रियों को माला व साफा पहनाकर स्वागत किया गया एवं शुभकामनाएँ देकर विदा किया गया। यह जत्था करीब 40 दिन तक दक्षिण भारत की यात्रा पर रहेगा। इस दौरान दीपक सिंह परमार सलेमपुर, शिवचरण सिंह रामफलपुरा, सुरेश परमार आगरा, मुकेश सिंह चौहान, जीतू, महावीर शर्मा, ब्रजेश पवैया सहित अन्य लोग मौजूद रहे। मनिया में काली माता के मंदिर पर की बांके बिहारी जी की मूर्ति की स्थापना। धौलपुर जिले के मनिया कस्बे में रेलवे स्टेशन के पास स्थित काली माता मंदिर पर आज शनिवार को बांके बिहारी जी की मूर्ति पधारी गई। साथ ही छप्पन भोग का प्रसाद लगाया गया। काली माता महंत श्री श्री 1008 नारायण दास जी महाराज ने विद्वान पंडितों के द्वारा मंत्रोच्चारण के साथ हवन यज्ञ करवाकर बांके बिहारी जी की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा करवाई। साथ ही सभी कस्बे वासियों ने यज्ञ में पूर्ण आहुति देकर प्रसादी बंटवाई। इस अवसर पर नत्थीलाल शर्मा, मुन्नालाल शर्मा, पंकज सेठ, संतोष सेठ, मोनू सेठ, मनोज, टिंकू शर्मा, प्रताप झा, बांके सेठ, पिंकी ठाकुर, बड्डन शर्मा, हरी ठाकुर, रामू सरपंच, हजारी सहित भानपुर, अधनपुर, संतर कापुरा, मनिया, दुबाटी सहित आसपास के अन्य गाँवों के भक्तगण मौजूद रहे। ट्रैफिक पुलिसकर्मी ने युवक तक पहुंचाए उसके जरूरी कागजात। धौलपुर शहर के ट्रैफिक पुलिसकर्मी सुरेंद्र शर्मा ने एक युवक के कागजातों को युवक के घर पहुँचाने में बड़ी मशक्कत की। मामला यूँ है कि ट्रैफिक पुलिसकर्मी सुरेंद्र शर्मा को शुक्रवार को धौलपुर शहर के आरएसी कट के पास ड्यूटी थी। इस दौरान उसे पुरानी छावनी गाँव निवासी रवि बाथम के कागज सड़क पर पड़े मिले, जिस पर सुरेंद्र ने विभिन्न माध्यमों से सूचना रवि तक पहुंचवाई, जिसके बाद रवि मौके पर आया और ट्रैफिक पुलिसकर्मी ने कागजात रवि को सौंप दिए, जिस पर रवि ने ट्रैफिक पुलिसकर्मी सुरेंद्र शर्मा का आभार जताया। निपटाऊ नहीं, शादियों में टिकाऊ फर्नीचर दें, कोई भी समस्या आने पर घर तक सही करने की guarantee. Double bed, sofa, dressing table, centre table, dining table, अलमारी आदि शादी में देने हुए घर के लिए सभी तरह का फर्नीचर उपलब्ध। हमारे यहाँ धौलपुर के कारीगरों की सबसे बड़ी टीम। प्रत्येक सामान अनुभवी कारीगरों के द्वारा हमारे यहाँ ही बनाया जाता है। त्रिवेणी अलमारी के अधिकृत विक्रेता Braj Madhav furniture house, Rajakhera bypass पुल के पास, धौलपुर। अब कई मोबाइल कंपनियों का ऑथराइज्ड सर्विस सेंटर एक ही छत के नीचे। रियलमी, टेक्नो, इन्फिनिक्स, आईटेल और आईमो मोबाइल कंपनियों के ऑथराइज्ड सर्विस सेंटर पर अच्छे इंजीनियरों से ठीक कराएँ। अपना खराब मोबाइल कंपनी की रेट पर मोबाइल के पार्ट्स उपलब्ध, काम की गुणवत्ता की गारंटी। समय सुबह 10 बजे से साढ़े छह बजे तक, रविवार अवकाश। पता कचहरी मोड़, राजस्थान ग्रामीण बैंक के ऊपर, धौलपुर।
राजाखेड़ा में प्रधानमंत्री की प्रेरणा से नो बैग डे पर बालिकाओं ने बना दिए ढाई सौ मास्क। कुछ करने के लिए खुद का हौसला और बाजुओं की ताकत का होना पर्याप्त होता है। ऐसा ही दृश्य आज राजाखेड़ा उपखंड के राजकीय विद्यालय सिंघावली खुर्द में देखने को मिला, जहां बालिकाओं ने आत्मनिर्भर भारत पर प्रधानमंत्री का संदेश सुनकर उसे दैनिक जीवन में उतारने का प्रण लिया और कक्षा आठ की छात्रा भारती आशिका खुशबू ने अपने घरों में मौजूद सिलाई मशीनों को विद्यालय ले आई और अध्यापकों को इसकी इच्छा के बारे में बताया। बालिकाओं ने इस सराहनीय प्रयास को देख प्रधानाध्यापक ने बाजार में उपयोगी सामग्री लाकर बालिकाओं को दी और उन्होंने विद्यालय के सभी बच्चों व अध्यापकों के लिए मास्क बनवाकर तैयार कर दिए। छात्राओं के इस कार्य से अध्यापकों के आह्वान पर अभिभावकों ने भी छात्राओं को उत्पादक कार्यों से जोड़ने के लिए आगे आने का संकल्प लिया। विद्यालय प्रबंधन समिति के अध्यक्ष रामअवतार ने बताया कि उन्हें अपने बच्चों की क्षमताओं का अंदाजा नहीं था, लेकिन अब उन्हें पता चला कि अगर मार्गदर्शन अच्छा मिले तो वे कुछ भी कर गुजर सकती हैं। इसके लिए हम सभी मिलकर सतत प्रयास करेंगे। भागवत सप्ताह में कथावाचक ने सुनाई भगवान श्री कृष्ण जन्मोत्सव की कथा। धौलपुर शहर के सैपुर रोड स्थित लबानिया मैरिज होम में चल रही भागवत कथा में शनिवार को कथावाचक जयप्रकाश शुक्ला ने भगवान श्री कृष्ण जन्मोत्सव की कथा सुनाई, जिसमें भगवान श्री कृष्ण ने जन्म लिया तो सारा पांडाल जयकारों से गूंज उठा। कथावाचक सुखानंद महाराज ने जेल में जन्म लिया, प्रभु जी थाने जेल में जन्म लियो भजन प्रस्तुत किया तो श्रद्धालु झूमने लगे। श्रद्धालुओं ने भगवान कृष्ण पर फूल बरसाए। इस कड़ी में कथावाचक ने कहा कि मुसीबत में केवल भगवान ही साथ देते हैं, जबकि प्राणी मोह माया और परिवार मोह माया के जाल में फंसकर प्रभु को भूल जाता है। इसके बाद कथावाचक ने भगवान श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन करते हुए पूतना वध की कथा सुनाई। अंत में श्रद्धालुओं को प्रसादी का वितरण किया गया। इस दौरान परीक्षित श्री कृष्ण गोपाल शर्मा, मुन्नी देवी, अजय, अनूप, आनंद, अनुराग आदि भक्तगण मौजूद रहे।
बांके बिहारी सांवरिया।
नंदपुरा स्कूल में ताला तोड़कर मिड डे मील का गेहूँ चोरी। धौलपुर जिले के राजकीय प्राथमिक विद्यालय नंदपुरा पिदावली में बीती रात्रि को अज्ञात चोर कमरे का ताला तोड़कर मिड डे मील के गेहूँ की तीन बोरियाँ चोरी कर ले गए हैं। घटना को लेकर स्कूल के प्रधानाध्यापक की ओर से कंचनपुर पुलिस थाने में अज्ञात चोरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने के लिए तहरीर दी गई है। प्रधानाध्यापक की ओर से दी गई तहरीर में बताया गया है कि राजकीय प्राथमिक विद्यालय नंदपुरा पिदावली में बीती रात्रि को अज्ञात चोरों ने विद्यालय के एक कमरे का ताला तोड़ दिया तथा मिड डे मील के तीन बोरी गेहूँ चुरा ले गए। घटना का पता उस समय लगा जब आज शनिवार को सुबह दस बजे शिक्षक रोजाना की तरह विद्यालय पहुँचे, जहाँ कमरे का ताला टूटा हुआ मिला और कमरे के अंदर जाकर देखा तो सामान अस्त व्यस्त मिला। वह मिड डे मील के गेहूँ की तीन बोरियाँ गायब मिली। प्रधानाध्यापक ने तहरीर में पुलिस से मुकदमा दर्ज कर कानूनी कार्रवाई करने की मांग की है।
विपुल परमार बने राजकीय महाविद्यालय बसेड़ी इकाई अध्यक्ष। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद बसेड़ी के द्वारा आज राजकीय महाविद्यालय बसेड़ी की नवीन कार्यकारिणी का गठन किया गया, जिसमें सर्वसहमति से सह जिला संयोजक नितिन कुशवाहा ने कार्यकारिणी का गठन किया। नगर सह मंत्री सूरज कटारा और गौरव दुबे ने परिषद की रीति नीति से अवगत कराया और निष्ठा से कार्य करने को प्रेरित किया। एसडीएफ संयोजक कृष्णा परमार और सह कार्यालय मंत्री ब्रजेश भास्कर ने अनुशासन में रहकर कार्य करने के साथ अपने दायित्व को पूरी लग्न और ईमानदारी के साथ निर्वहन करने का संकल्प दिलवाया। अध्यक्ष विपुल परमार, उपाध्यक्ष अंकुल शाक्य, लवकेश पाराशर, संतोष कुशवाहा, पवन कुशवाहा, सचिव विनय प्रताप सिंह, सह सचिव संदीप परमार, रानू शर्मा, अभिषेक गुर्जर, सचिन शर्मा, सोशल मीडिया संयोजक लोकेश भास्कर, सह मीडिया संयोजक रवि कुमार, अंशु परमार, विष्णु सेन, रंजीत गुर्जर, प्रदीप परमार, भोलू ठाकुर, सोनू शर्मा, नेहा परमार, अंजलि परमार, अंबिका शुक्ला, पूजा तोमर, रानी गुंजन, प्रियंका, सुनील दीपक आदि को कार्यकारिणी में शामिल किया गया है। सरमथुरा में भैंस के सामने आने से अनियंत्रित होकर बाइक गिरी, बाइक सवार महिला हुई गंभीर रूप से घायल। सरमथुरा उपखंड के भतुआ खो गाँव के पास भैंस के सामने आ जाने से एक बाइक अनियंत्रित होकर गिर गई। हादसे में बाइक सवार महिला गंभीर रूप से घायल हो गई, जिसे स्थानीय लोगों ने नेशनल हाईवे की एंबुलेंस 1033 की मदद से सरमथुरा अस्पताल में भर्ती कराया, जहाँ से महिला को चिकित्सकों ने गंभीर हालत में हायर सेंटर को रेफर कर दिया। जानकारी के अनुसार रामचरण गौड़ उम्र 28 वर्ष निवासी बाड़ी अपनी बुआ सरोज गौड़ के साथ केला देवी दर्शन करने जा रहा था। रास्ते में बथुआ खो के समीप भैंस के सामने आ जाने से बाइक अनियंत्रित होकर गिर गई। हादसे में बाइक सवार सरोज गौड़ गंभीर रूप से घायल हो गई।
Station road, Dholpur. Doctor A K S Rathore, Mumbai, M D शल्यतंत्र। Mobile number seven double zero double zero two double five zero three nine one six five seven four one six double seven.
सैपऊ में जल जीवन मिशन को लेकर एक दिवसीय कार्यशाला आयोजित। सैपऊ उपखंड क्षेत्र के ग्राम पंचायत मुख्यालय नगला हरलाल पर शनिवार को जल जीवन मिशन योजना अंतर्गत एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। ग्राम जल एवं स्वच्छता समिति की ओर से आयोजित कार्यक्रम की अध्यक्षता सरपंच देवी सिंह द्वारा की गई। दक्ष प्रशिक्षक संजीव चौहान ने बताया कि तिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जल जीवन मिशन की घोषणा की थी। उन्होंने कहा कि उसी उपलक्ष्य में 2024 तक हर घर में नल द्वारा शुद्ध पेयजल की आपूर्ति सुनिश्चित की जानी है। ज्ञान सिंह चौधरी ने ग्राम जल एवं स्वच्छता समिति के कार्यों, गतिविधि एवं उद्देश्यों के बारे में विस्तार से जानकारी दी। कार्यशाला में सरपंच देवी सिंह, कनिष्ठ अभियंता गज्जूलाल जाटव, ग्राम विकास अधिकारी मनीष कुमार, सुरेश चंद शर्मा, पीईओ विजेंद्र सिंह, हरिशंकर त्यागी, सीमा, योगेश कुमार, रामेश्वर प्रसाद, डीलचंद, सहदेव, गिरिराज सिंह, ललिता देवी, शिव सिंह आदि लोग मौजूद रहे।
बरेठा में जल जीवन मिशन की कार्यशाला आयोजित। जन स्वास्थ्य एवं अभियांत्रिकी विभाग धौलपुर द्वारा चलाई जा रही महत्वपूर्ण योजना जल जीवन मिशन के तहत आज शनिवार को ग्राम पंचायत बरेठा में एक दिवसीय कार्यशाला का शुभारंभ बरेठा सरपंच राजकुमार ने किया। वहीं विशिष्ट अतिथि बरेठा सीनियर सेकेंडरी स्कूल के प्रधानाचार्य हरिओम सिंगल रहे। कार्यशाला में गजराज राणा ने जल जीवन मिशन की विस्तृत रूपरेखा प्रस्तुत की और इस योजना को जल जीवन की जीवन दायिनी योजना बताया। सरपंच राजकुमार ने बताया कि इस मिशन के तहत बरेठा ग्राम पंचायत के देवगढ़ गांव का चयन कर गांव के हर घर तक नल से जल पहुंचाने की कार्य योजना बना ली गई है और 2024 तक इस लक्ष्य को प्राप्त कर लिया जाएगा। मुख्य प्रशिक्षक प्रमोद कुमार पंकज ने जल जीवन और जन जीवन को मानव जीवन का अभिन्न अंग बताते हुए जल जीवन मिशन को भागीरथी नदी और एक जन कल्याणकारी योजना बताया। कार्यशाला में शशि ठाकुर, राजवीर, हीरालाल, पातीराम, राजू सिंह, नौबत सिंह, बलबीर, अमित कुमार, सुनीता देवी, अनीता देवी, रेखा, रजनी, सुधा आदि मौजूद रहे। सरमथुरा में पाँच दिवसीय किशोर स्वास्थ्य संबंधी प्रशिक्षण का समापन। राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय सरमथुरा में पाँच दिवस से चल रहे किशोर स्वास्थ्य संबंधी प्रशिक्षण के अंतिम दिन आज शनिवार को राजकीय चिकित्सक डॉक्टर देवेंद्र अग्रवाल ने अतिथि व्याख्यान देते हुए संभागी को पोषण, किशोर स्वास्थ्य तथा असंक्रामक बीमारी जैसे कैंसर, डायबिटीज आदि के बारे में विस्तृत रूप से बताया। स्थानीय विद्यालय में जिला कलेक्टर धौलपुर के निर्देशन में संचालित किशोर स्वास्थ्य पर आधारित गैर आवासीय महिला शिक्षक प्रशिक्षण का आज अंतिम दिवस था, जिस पर समापन स्थानीय विद्यालय के प्रधानाचार्य नारायण सिंह मीणा के द्वारा मुख्य आतिथ्य में संपन्न हुआ। इस दौरान राज्य स्तर से प्रशिक्षित नवनीत प्रिय त्रिपाठी एवं राजू सैन ने मॉड्यूल के अनुसार शिक्षिकाओं को किशोर स्वास्थ्य संबंधी जानकारियां प्रदान की। कार्यक्रम के अंतिम दिवस में सभी संभागी ने विभिन्न विषयों पर मॉड्यूल अनुसार अपनी अपनी प्रस्तुति दी। इस अवसर पर शशि अग्रवाल, रेणु अग्रवाल, रचना मीना आदि शिक्षिका उपस्थित रहीं।
आप देख रहे हैं फर्स्ट ट्रैक समाचार पत्र का social media bulletin. Registration number R A J H I N oblique दो हज़ार दस ऑब्लिक तैंतीस नौ सौ पंद्रह।